कहता है परतिवा हो तो सम्मान मिलता है और यही देखने को मिला जहानाबाद स्टेशन के समीप अवस्तित आमा कलब ने आमा कलब में जिला तलवारबाजी संग जहानाबाद के द्वारा कला संस्क्रिती एवं युवा विभाग जहानाबाद के सोजन्र से दक्ष खेल में तलवारबाजी खेल का जहानाबाज जिला ओपेंट ट्रायल का परतियोगिता खेल परादिकारी जहानाबाद निकिता कुम इवं शारेरिक पशिक्षक निर्भै कुमार भी इस मौके पर मौझूद थे। और आमा कलब की भूमिका इसमें निश्चित तौर पर बहुती महत्वपूर्ण है। आने वाले समय में निश्चित तौर पर ये बच्चे देश और दुनिया में अपना नाम रोशन करेंगे। परखन लेवल से उठाया गया है खेलाडियों को ताकि सभी बच्चा यहां से खेल में निकल सकें। उसी तरह दक्स खेल के जड़िये ही आज हमारे आमा कलब में तालवारवाजी खेल का ओपेन ट्रायल जिला प्रत्योकता हुआ। जिसमें जहानावाज जिला के खेल पदादिकारी निकिता जी के नितरत्र में हुआ। और उनके काड़्याले के और भी लोग थे रश्मी जी, खेल परशिचक निर्भै जी भी मौजूद थे और हमारे जिला के कोच बेद प्रकास भी मौजूद थे। और यहां से हमारा तीन पिलियर, अंडर 14 में कुनाल सिंहारिया ने गोल्ड पराप्त किया। और अंडर 17 में अशिश कुमार ने भी गोल्ड पराप्त किया। और अंडर 19 में अमीद कुमार ने भी गोल्ड पराप्त किया। इस तरह बच्चे अब परमंडल लेबल तक जाएंगे परमंडल में भी खेल करके फिर ये राजजिस तरक हो जाएंगे और मैं खुद जिला लेबल पे इस खेल को थोड़ा सा रेफ्रीशिप में लिवाया जहनवाज जिला खेल पदातिकारी के दुआरा बच्चों को मेडल और परमान फत्र दिया गया और खेल पदातिकारी जी ने कहा कि आपका जगा बहुत तारिफ किया उन्होंने कि आप तो बहुत अच्छा बनाए हुए हैं तो मुझे भी अच्छा लगा कि कम से कम यहाँ जीला के खेल पदातिकारी मुझूद रहे और हमारे जगह पहुचे भी ताकि उनको पता चला कि हाँ यहाँ भी खेल रहता है